अब उत्तर प्रदेश सरकार ने ऐसी फिल्मों को सबसीडी नहीं देने का फैसला किया है जिसमें असलीलता हो और सरकार ने इस पर चिंता भी जिताई है इस पर गोरकपूर के सांसद रवी किसन सुकला ने उत्तर प्रदेश सरकार के इस फैसले का समर्थन किया है और उत्तर प्रदेश के मुख्यवंट्रियोगी आदिते नात को धन्यव्याद ग्यापित किया है सांसाद रवी किसन ने कहा कि कुछ लोगों ने पिछले पांच और छे सालों के भीतर भोशपूरी में असलीलता फैला दिया था जिसके रोक के लिए लगातार संगर्स करता रहा अब प्रदेश सरकार ने जो भोशपूरी में असलीलता रोकने के लिए कदम उठाया है वो काबिले तारीफ है इस सम्मन्द में गोरकपूर ने उससे बात करते वे शदर शांसाद रवी किसन सुकला ने कहा धन्यवाद मैं देना चाहूंगा पुझी योगी महराज जी को उत्रप्रदेश सरकार को ये ने लेना की जो भी भोशपूरी फिल्म में अशलीलता हो अशलील गाने हो समाज को खराब करने वाली बात हो समाज इसे दुशित होता है भोशपूरी समाज पर आरोप लगता है या हमारी बोली पर मा की बोली पर उसको सरकार से अनुदान जो सबसिडी कहते हैं उत्रप्रदेश सरकार से मिलती थी वो अब नहीं मिलेगी पुझे महराजी आपको धन्यवाद ये निर्णे पिछले हफ़े ही हम मिले थे और मैं इसकी एक मुहिम मैं एक लड़ाई लड़ रहा था एक सीनियर कलाकार होने के नाते और आपने मेरी बात मान ली और मैं आपने इस सेंसिटिविटी को इसकी गहराई को और इसकी को समझा मैं आपको धन्यवाद देता हूं और एक बहुत बड़ा बहुत बड़ी एक सीख होगी बहुत बड़ा चाबुक होगा उन सब के लिए जो भुझपुरी में श्रीलता परोस्ते हैं जिन्होंने 5-6 साल में आके भुझपुरी को एक गंदा मार्केट बना दिया था हमनों को शरम आती थी आज उसके लिए एक बहुत बड़ा ये निर्णय योगी महराजी की सरकार ने लिया है कि अब आप लोग गंदगी या गंदे काने या गंदी फिल्में बनाएंगे भुझपुरी में आपको उतरप्रदेश की सरकार सबसिजी ये अनुदान नहीं दे धन्यवाद पुझे महराजी आपबा